दोस्तों, बकरी पालन बिज़नेस में प्रॉफिट की अपार संभावनाओं के बीच क्यों रोज रोज बकरी फार्म बंद हो रहे हैं? जबकि बकरी पालन एक ऐसा बिज़नेस है जिसमें कभी मंदी का सामना नहीं करना पड़ता है, क्योंकि बकरी का दूध काफ़ी पौष्टिक व स्वास्थ्यवर्धक होता है और बकरी के मांस की भी मार्केट में काफ़ी ज़्यादा मांग है। फिर भी आजकल के युवा यूट्यूब पर कई भ्रामक वीडियो देखकर बकरी पालन स्टार्टअप कर देते हैं और कुछ ही दिनों के बाद जानकारी के अभाव में वो फार्म बंद हो जाता है और लोग बकरी पालन बिज़नेस को बदनाम करते हैं कि बकरी पालन एक ऐसे घाटे का सौदा है, जबकि सच्चाई और हकीकत कुछ और ही होती है। वीडियो काफ़ी इंफॉर्मेटिव है, वीडियो में अंत तक बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं गायत्री Nishika Goat Farm से मेरे प्यारे दर्शकों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आजकल गांव हो या शहर, सभी जगह बकरी पालन किया जा रहा है। बकरी पालन जहां गांवों में लोगों की आजीविका का प्रमुख साधन है, वहीं शहरों में लोग इसे बिज़नेस के तौर पर कर रहे हैं। तो आइए जानते हैं Nishika Goat Farm के ओनर सुनील जी से, जो कि उन्होंने बकरी पालन में कुछ ही सालों में मात्र 25 गोट से बहत्तर गोट का सफ़र कैसे तय किया और वो कैसे एक सफल बकरी पालन कर रहे हैं। नमस्कार सुनील जी।
नमस्कार।
सुनील जी, मैं आपसे यह जानना चाहूँगी कि बकरी पालन एक प्रॉफिटेबल बिज़नेस है, जबकि कई लोगों के लिए यह एक बुरा सपने जैसा है, क्योंकि वो इस बकरी पालन को जल्द ही बंद भी कर देते हैं। ऐसा क्यों?
ये बात सही है कि बकरी पालन प्रॉफिटेबल बिजनेस है या यूँ कहें कि फ़ायदे का सौदा है, लेकिन ये उन लोगों के लिए ही फ़ायदे का सौदा है जिनको बकरी पालन में बकरियों के रख रखाव, बकरियों का खान पान और बकरियों के स्वास्थ्य यानी टीकों की सही जानकारी हो, अन्यथा ये बिजनेस घाटा भी बहुत जल्दी देता है।
जी। जी।
आजकल के युवा क्या करते हैं कि यूट्यूब पर वीडियो देख देख कर बकरी पालन के सुनहरे सपनों में खो जाते हैं और सपनों ही सपनों में वो प्रॉफिट भी कमा लेते हैं, वो भी कई लाखों में।
जी। जी।
वो उन सपनों से बाहर ही नहीं निकल पाते और बिना जानकारी के बकरी पालन स्टार्टअप कर देते हैं, जबकि उन्हें यह पता ही नहीं होता कि बकरी की कब डीवार्मिंग करनी है तथा डीवार्मिंग के बाद लीवर टॉनिक भी देना ज़रूरी है या नहीं, तथा बकरी को क्या क्या खिलाना चाहिए तथा दाना मिश्रण में क्या क्या देना है तथा कौन कौन से टीके बकरियों को लगवाने हैं।
जी।
तमाम जानकारियों का उनके पास अभाव होता है और धीरे धीरे बकरियां दुबली पतली हो जाती हैं, कुछ की मोर्टिलिटी भी हो जाती है। इन सभी को देखकर एक बकरी पालक या किसान घबरा जाता है तथा शेष बची बकरियों को वो बेच देता है और बकरी फार्म बंद हो जाता है।
जी।
मेरा तो सभी दर्शकों से यही कहना है कि बकरी पालन करो, लेकिन संपूर्ण जानकारी के साथ करो या कहीं मान्यता प्राप्त संस्था से आप ट्रेनिंग लेकर इस फील्ड में आ सकते हैं।
आज के दौर में इससे अच्छा कोई बिज़नेस है ही नहीं, मेरा तो पर्सनली यही मानना है।
जी। तो सुनील जी, आप हमारे दर्शकों को बताएँ कि आप किस तरह से सफल गोट फ़ार्मिंग कर रहे हैं या यूँ कहें कि बकरी पालन में वो कौन सी चीज़ें ज़रूरी हैं जिसकी जानकारी एक बकरी पालक या किसान भाई को होनी चाहिए।
बकरी पालन में बकरी के बच्चे के जन्म से लेकर बकरी के बच्चे के बड़े होने तक कई प्रोसेस होते हैं, जिसमें मुख्यतः डिवार्मिंग डिवार्मिंग के बाद में लिवर टॉनिक भी देना ज़रूरी है तथा खान पान में संतुलित भोजन देना बहुत ज़रूरी है। स्वास्थ्य में सही समय पर टीकों का समुचित उपयोग करना ज़रूरी है। डिवार्मिंग में बच्चे के जन्म से 10 से 15 दिनों के बाद डिवार्मिंग करनी चाहिए, जो सही डिवार्मर यानी एल्बेंडाजोल या नील जाल दवा से करना चाहिए। 10 से 15 दिन के बच्चों को दो से तीन एमएल प्रति बच्चे के हिसाब से दवा देना चाहिए। उसके बाद एक महीने के अंतराल से डिवार्मिंग करनी चाहिए। उसके बाद प्रत्येक तीन महीने के अंतराल से डिवार्मिंग करनी चाहिए। डिवार्मिंग करने के बाद लीवर टॉनिक ज़रूर देना चाहिए, जिससे बच्चों को भूख सही से लगने लगे। डिवार्मिंग के बाद बच्चों को सुपाच्य भोजन जैसे लौंग लौंग पत्ती, चोकर का प्रयोग ज़रूर करना चाहिए।
जी।
रही बात खान पान की, तो चारे में आप संतुलित भोजन का प्रयोग करें। संतुलित भोजन में प्रोटीन होना चाहिए, खनिज तत्व होने चाहिए, मिनरल होने चाहिए, जिसमें सूखे चारे का रेशियो सत्तर परसेंट होना चाहिए, हरे चारे का रेशियो बीस परसेंट होना चाहिए तथा दाना मिश्रण का रेशियो दस परसेंट होना चाहिए। दाना मिश्रण में आप प्रोटीन के लिए दालें या दालों का छिलका या चोकर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेथी दाना, काला नमक व मिनरल मिक्सचर का ज़रूर प्रयोग करें। जो एक अडल्ट बकरी को 200 से 250 ग्राम सुबह शाम आप दे सकते हैं। यदि संतुलित भोजन आप बच्चों को देते हैं तो उनकी ग्रोथ में गजब का चेंज आपको देखने को मिलेगा।
सुनील जी, आपने हमारे दर्शकों को बकरी पालन के खान पान के बारे में बता दिया, लेकिन बकरी के स्वास्थ्य के बारे में भी बताएँ कि कौन कौन से टीके बकरियों को लगवाने चाहिए।
स्वस्थ बकरी उन्नत किसान, इस पर एक बकरी पालन को काम करना चाहिए। राजस्थान में मुख्यतः दो प्रकार के टीके लगाए जाते हैं, एक तो टीटी और ईटी का, जो दोनों जो जॉइंट होते हैं, यानी टिटनेस और फिटकिया रोग जो कि गर्मी में लगाया जाता है। दूसरा पीपीआर, जिसको बकरियों का फ्लेग भी कहते हैं, ये टीका सर्दियों में लगाया जाता है। ये सभी टीके मार्केट में उपलब्ध हैं, आप चिकित्सक की सलाह लेकर भी इनको बकरियों को लगा सकते हैं। यदि आपको बकरी पालन में सही ब्रीड, बकरी का सही रख रखाव, बकरी का सही खान पान व बकरी के स्वास्थ्य यानी टीकों की सही जानकारी होगी तो मैं दावा करता हूँ कि बकरी फार्म कभी बंद नहीं होगा। इसके लिए आपको बकरियों के साथ रहकर सीखना चाहिए या कहीं पर ट्रेनिंग लेकर भी बकरी पालन में का स्टार्टअप आप कर सकते हैं। बकरी पालन में जितने ज़्यादा बच्चे आप बचा पाएंगे वही एक बकरी पालक की उन्नति का राज है।
दोस्तों, मैं आशा करती हूँ कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको समझ में आई होगी। यदि जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर करें, जिससे सभी किसान भाइयों की हेल्प हो सके और कभी भी कोई फार्म बंद ना हो। धन्यवाद।